हेलो नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस बेहतरीन से वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम कक्षा दस गणित का प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का पार्ट टू वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें हम सभी कल वाली वीडियो में क्या कर चुके थे, क्वेश्चन नंबर वन एकदम अच्छे तरीके से सॉल्व कर चुके थे और इंट्रोडक्शन जो फार्मूले थे इस प्रश्नावली के इम्पोर्टेंट उनको भी मैंने बता दिया था। और क्वेश्चन नंबर टू का पहला प्रश्न हम सॉल्व कर चुके थे। लेकिन आज बारी है हमारा प्रश्न संख्या दो के दूसरे प्रश्न को सॉल्व करने की, फिर तीसरे को सॉल्व करेंगे, फिर प्रश्न संख्या तीन पर चलेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं इस बेहतरीन सी वीडियो की। और मेरा नाम मिलिंद मिश्रा है। चलिए शुरू करते हैं इस बेहतरीन सी वीडियो को। यहाँ पर आप देखिएगा तो आपके सामने यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है चौंतीस प्लस बत्तीस प्लस तीस डैश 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 प्लस टेन। यानी कि हमें क्या करना है, इन सब के योग ज्ञात करने हैं। यानी इन पदों के क्या ज्ञात करने हैं, योग फलों को ज्ञात करना है। आप देखेंगे अपनी बुक में तो प्रश्न संख्या दो आपको यही दिया गया है कि नीचे दिए गए हुए के योगफल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन हम सॉल्व कर चुके थे, टू की बारी है, फिर थ्री सॉल्व करेंगे और फिर क्वेश्चन नंबर थ्री पर आएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कैसे सॉल्व करना है। प्यारे साथी, मैंने आपको एक फार्मूला बताया था। फार्मूला बताने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम इसे लिखेंगे। जैसे आप लिखेंगे प्रथम पद, यहाँ पर अगर हम बात करें प्रथम पद की जो कि ए है वो है हमारा थर्टी फोर, जिसे हम चौंतीस कह सकते हैं। अगर हम सार्वंतर की बात करें, सार्वंतर जिसे हम डी कहते हैं या कॉमन डिफरेंस, डिफरेंस कुछ भी कह सकते हैं, वो कैसे पता होगा आपको पता है। ए वन ये है, ए टू ये है। जब आप ए टू में से ए वन घटाते हैं तो आपको सार्वंतर पता चलता है। तो हम ए टू में से क्या करेंगे, सिंपली सा ए वन घटा देंगे। ए टू की वैल्यू थर्टी टू है, ए वन की वैल्यू थर्टी फोर है, घटाएंगे तो डी बराबर आएगा हमारा माइनस का टू प्यारे साथी, और डी का वैल्यू हमें माइनस का टू पता चल गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आप देखिएगा तो आपका ए एन, ए एन यानी कि एनवा पद या अंतिम पद कह सकते हैं आप इसे। इसे क्या कह सकते हैं, इसमें अंतिम पद आपका दिया गया है। तो अंतिम पद जिसे हम एल कह सकते हैं या ए एन कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, वो क्या है, दस दिया गया है। यहाँ पर क्या दिया गया है, दस दिया गया है। तो अंतिम पद को चाहे आप एल कह दीजिए या ए एन कह दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो चाहे ए एन कह दीजिए चाहे एल कह दीजिए। तो ये आपका दिया गया है दस, यानी कि हम कह सकते हैं कि ए एन ही मान लेते हैं। ए एन बराबर हमारा क्या दिया गया है, दस दिया गया है। अब ए एन की वैल्यू आपकी दस दी गई है, हमें ज्ञात करना है क्या, हमें अब ज्ञात करना है इनका योग, लेकिन योग ज्ञात करने के लिए पहले हमें n की वैल्यू यानी कि पदों की संख्या पता होनी चाहिए। यानी यहाँ पर n की वैल्यू नहीं दी गई है तो हम n की वैल्यू फाइंड करेंगे, तब हम फार्मूला लगाएंगे। वो पहला वाला फार्मूला जो हम कई दिनों से लगाते हुए आ रहे हैं, वो फार्मूला आपको पता भी होगा। फार्मूला था A N equal to A plus N minus one D, यही था आपका फार्मूला। यही फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अगर हम बात करें तो ए एन की वैल्यू आपकी क्या है, टेन है, तो हम ए एन की जगह ए एन की वैल्यू रख देंगे टेन, इक्वल टू हो जाएगा, आप ए की जगह ए का मान रखेंगे थर्टी फोर, प्लस का चिन्ह लगाएंगे, एन की वैल्यू हमें पता करनी है माइनस वन, डी की जगह डी का मान रख दीजिए माइनस का टू। अब हम सॉल्व करेंगे तो ये दस था और ये चौंतीस इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, यानी कि ten minus thirty four equal to हो जाएगा दो का अंदर गुणा हुआ माइनस टू एन और माइनस माइनस प्लस टू हो गया। अब आप देखेंगे तो यहाँ पर बचेगा प्यारे साथी माइनस का चौबीस इक्वल टू हो जाएगा माइनस का टू एन और प्लस का टू। अब बात करें तो ये माइनस का टू जो प्लस का टू है इधर आएगा माइनस का टू हो जाएगा और इसमें जुड़कर माइनस का ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा माइनस का टू एन। अगर हम एन की वैल्यू फाइंड करें तो एन बराबर पहले माइनस से माइनस काट दीजिए, एन बराबर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स अपॉन टू। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो दो एक नम दो, दो तेरह हम छब्बीस हो जाएगा, यानी कि एन की वैल्यू जो आपकी आई है वो तेरह आई है, यानी एन की वैल्यू हमें पता चल गई प्यारे साथी। अब हमें यहाँ पर एन की वैल्यू पता चल गई है। अब हमें क्या करना है, हमें इन सबके पदों का योग ज्ञात करना है, यानी कि जो श्रेणी आपको दी गई है इनका योग ज्ञात करना है कि चौंतीस में बत्तीस जोड़ोगे तीस जोड़ोगे तो क्या आएगा, ऐसे दस तक। तो अब हमें ज्ञात करना है, तो हम चलिए अब इसे ज्ञात कर लेते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे, सिंपल सा फार्मूला लगाकर। आपको पता था मैंने दो फार्मूले आपको बताए थे, अगर आप जाएंगे पिछली वाली वीडियो देखेंगे तो दो फार्मूले बताए थे कि एस एन बराबर होता है एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर two A plus N minus one D. तो यहाँ पर चाहें तो आप ये भी फार्मूला लगा सकते हैं, या चाहें इसके जगह पर आप S N equal to N बटे दो ब्रैकेट के अंदर two A two A plus sorry A plus A N ये भी लगा सकते हैं। क्योंकि कैसे हुआ, क्योंकि यहाँ पर ए एन की वैल्यू दी गई है तो हम ये वाला फार्मूला लगा सकते हैं। सेम फार्मूला मैंने बताया था कैसे ए एन आया है, आप पिछला वीडियो जाकर देखिए, वहाँ पता चल जाएगा। तो यहाँ पर ए एन की वैल्यू दी गई है, आप देखेंगे तो ए एन की वैल्यू दी गई है तो उतना बड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें योग ही ज्ञात करना है। तो चलिए ज्ञात कर लेते हैं इसी फार्मूले से। तो यहाँ पर आपका फार्मूला नंबर टू अप्लाई कर सकते हैं। फार्मूला क्या था आपका, अगर आप देखेंगे तो आपका फार्मूला था प्यारे साथी, फार्मूला था जो कि पदों का योग है आपका एस एन इक्वल टू था एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए प्लस ए एन, यही तो फार्मूला था। जहाँ पर ए एन की वैल्यू ये हो जाएगी, जब आप इसे रख देंगे ए एन की जगह तो फिर से वही फार्मूला ही प्राप्त होगा। अब यहाँ पर देखिए हमें एस एन, एन की वैल्यू क्या दी गई, तेरह दी गई, यानी कि एस थर्टीन हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर तेरह बटे दो हो जाएगा प्यारे साथी, ब्रैकेट के अंदर ए की वैल्यू आपकी थर्टी फोर है प्लस ए एन आपका कितना था, अंतिम पद जो कि दस था आपका, देखेंगे तो दस रख देंगे और बस इसे सॉल्व कर लेंगे। तो सॉल्व करेंगे तो एस थर्टीन इक्वल टू हो जाएगा तेरह बटे दो इंटू चौंतीस दस चौवालीस होता है, दो से काटा बाईस बचा। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो एस तेरह इक्वल टू आएगा तेरह दूना छब्बीस के छः, दो हासिल पर है, तेरह दूना छब्बीस दो अट्ठाईस आ जाएगा, यानी कि कुल पदों का योग आपका आया है दो सौ छियासी प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स। और यहाँ पर आप लिख सकते हैं अतः अतः कुल पदों का योग बराबर दो सौ छियासी, और यही आपका प्यारा सा आंसर होगा। देखिए कितने आसान तरीके से हमने ये वाला प्रश्न सॉल्व किया है। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। प्यारे साथी अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है, ठीक उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपका जो प्रथम पद है, प्रथम पद जिसे हम ए कह सकते हैं, वो हमारा क्या दिया गया है, माइनस का पाँच दिया गया है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर सार्वंतर की बात करते हैं तो हमारा सार्वंतर प्यारे साथी डी होगा, और डी की वैल्यू क्या होगी, A two minus A one. A two में से आप ए वन घटाएंगे तो आपको डी का वैल्यू पता होगा। ए टू आपका माइनस का आठ है तो हमने माइनस का आठ लिख दिया, और डी आपका क्या है, माइनस का पाँच है, माइनस लगाया फिर माइनस का पाँच लिख दिया। अब इसे सॉल्व करेंगे तो डी बराबर हो जाएगा माइनस का आठ और माइनस माइनस प्लस का पाँच, यानी आ गया ये माइनस का तीन। हम कह सकते हैं कि डी बराबर हमारा क्या है, माइनस का तीन है। तो डी की वैल्यू हमें माइनस के तीन पता चल गई है। अगर हम बात करें तो आपका अंतिम पद जो है, लास्ट पद, जिसे हम एनवा पद भी मान सकते हैं, आप जो चाहे वो मान लीजिए या एल मान लीजिए, दोनों सेम ही होता है, बस फॉर्मूले में ये डिफरेंस होगा। चलिए आपकी एल ही मानकर आपको बता देता हूँ। अंतिम पद एल को कहते हैं, ये माइनस दो सौ तीस होता है। फॉर्मूले में कोई चेंज नहीं होगा, जहां ए एन था वहां एल लिख देंगे, चाहे आप ए वन ए एन भी इसे मान सकते हैं या एल भी मान सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी, उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अब हमने अंतिम पद, इसे हम लिख सकते हैं कि अंतिम पद, अंतिम पद हमारा क्या है, एल है। अंतिम पद एल है जो माइनस का दो सौ तीस है। अब हमें इसका योग ज्ञात करना है, लेकिन उससे पहले हमें पदों की संख्या ज्ञात करनी होगी। पदों की संख्या जिसे हम एन कहते हैं, पदों की संख्या जिसे हम क्या कहते हैं, एल कहते हैं प्यारे साथी, वो सॉरी एन कहते हैं, जिसे हम एन कहते हैं, लिख देते हैं एन, वो क्या है, वो नहीं दिया गया है, यानी कि कुल मिलाकर एन की वैल्यू आपको नहीं दी गई है। अब एन की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, उसके लिए फार्मूला हम अप्लाई करेंगे और चलिए फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो फार्मूला आपका था, जो पहले वाला फार्मूला हम लगाते थे वही फार्मूला लगाएंगे। फार्मूला क्या था, A N equal to A plus N minus one D, यही तो फार्मूला था आपका। यही फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। ए एन, ए एन यानी कि अंतिम पद को ए एन भी कह सकते हैं, क्योंकि क्या होता है इस कंडीशन में, क्या होता है, चूँकि ए एन इक्वल टू होता है एल के, तो ए एन की जगह आप एल का मान रख सकते हैं जो कि दिया गया है माइनस दो सौ तीस बराबर ए की जगह आप ए का मान रखेंगे माइनस का पाँच जो दिया गया है, और plus N minus one D की जगह डी का मान माइनस का तीन रख देंगे। ये माइनस का पाँच इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, यानी कि आप देखेंगे तो माइनस का दो सौ तीस प्लस का पाँच इक्वल टू हो जाएगा तीन का अंदर गुणा minus three N minus minus plus three हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा तो माइनस दो सौ तीस में पाँच जोड़ोगे तो माइनस दो सौ पच्चीस बचेगा और इक्वल टू माइनस का थ्री एन प्लस थ्री, ये थ्री इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी कुल मिलाकर माइनस का थ्री एन इक्वल टू हो जाएगा, ये थ्री इधर आएगा तो माइनस दो सौ पच्चीस माइनस थ्री हो जाएगा। अब आप जोड़ दीजिए, चिन्ह समान है तो जुड़ जाएंगी, तो थ्री एन बराबर हो जाएगा माइनस दो सौ अट्ठाईस, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया आपका। अब आप एन की वैल्यू निकालेंगे तो एन बराबर हो जाएगा दो सौ अट्ठाईस बटे में तीन, तीन सते इक्कीस, एक बचे तीन छः का अट्ठारह, यानी ये आपस में कट गए, यानी कि कुल पद जो आए हैं वो आपके छिहत्तर आए हैं, यानी एन का मान जो है सेवेंटी सिक्स है। पदों की संख्या हमें पता चल गई, हम लिख सकते हैं कि पदों की संख्या यहीं पर लिख देते हैं, पदों की संख्या बराबर सेवेंटी सिक्स। अब हमें क्या करना है, हमें योग ज्ञात करना है। तो योग ज्ञात करने के लिए आपके लिए फार्मूला था, हम वही फार्मूला अप्लाई करेंगे। फार्मूला क्या था, क्योंकि यहाँ पर ए एन की वैल्यू दी गई तो उतना लंबा फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं, हम लगाएंगे S N equal to N बटे दो ब्रैकेट के अंदर two A, sorry two A ना लगाइए, यहाँ पर डायरेक्ट लगाइए ए प्लस एल, क्योंकि अंतिम पद दिया गया है तो उतना बड़ा लगाने की जरूरत नहीं है। एल क्या है, अंतिम पद है। अगर हम अंतिम पद ए एन मानते तो यहाँ पर ए एन लिख देते, उसके लिए कोई घबराना नहीं है। अब यहाँ पर अगर हमें एन की वैल्यू छिहत्तर दी गई है तो एस एस सेवेंटी सिक्स पदों का योग हमें याद करना है। एन के जगह हम सेवेंटी सिक्स बटे में दो रखेंगे। ए की वैल्यू की बात करें तो ये हमारा माइनस का पाँच है, आप देखेंगे तो माइनस का पाँच हमने रखा प्लस एल जो कि अंतिम पद है हमारा वो माइनस का दो सौ तीस है, तो हमने माइनस का दो सौ तीस रख दिया यहाँ पर। अब यहाँ पर आप ध्यान से समझिएगा प्यारे साथी, अगर हम इसे ऐड करते हैं तो एस सेवेंटी सिक्स यानी कि जो क्षेत्र पदों का योग है इसे आप काटेंगे तो दो तीन छः होता है, एक बचे दो आठ सोलह यानी अड़तीस दुन्ना छिहत्तर होता है, अड़तीस यहाँ पर बचेगा। ब्रैकेट के अंदर ये माइनस का पाँच था, ये माइनस का दो सौ तीस था, तो ये हो जाएगा माइनस का दो सौ पैंतीस, यानी ये आपस में ऐसे ही रहेंगे। अब हम अड़तीस का माइनस दो सौ पैंतीस से गुणा कराएंगे प्यारे साथी, तो इसका आप एस सेवेंटी सिक्स का जब इसका अंदर गुणा कराएंगे तो आपका आएगा minus eight nine three zero, eight nine three zero कितना आएगा, एट नाइन थ्री जीरो माइनस का एट नाइन थ्री जीरो, और यही आपका योग होगा, यानी छिहत्तर पदों का योग आपका ये आया है। और ऐसे ही बेहतरीन तरीके से हम सॉल्व करते चलेंगे तो हम लिख सकते हैं अतः पदों का योग बराबर minus eight nine three zero, और ये आपका प्यारा सा आंसर है। तो I hope आपको ये वाला प्रश्न भी बेहतरीन तरीके से समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहाँ पर होती है आपकी प्रश्न संख्या तीन की शुरुआत मेरे प्यारे साथी, और क्वेश्चन नंबर थ्री को आप देखेंगे तो ये प्रश्न, पहला प्रश्न दिया गया है कि ए बराबर पाँच, डी बराबर तीन और ए एन बराबर पचास दिया है, तो एन और एस एन ज्ञात कीजिए। यानी हमें पदों की संख्या और इन सब का योग ज्ञात करना है। एकदम सेम इसी सवाल की तरह है ये वाला प्रश्न। वैसे इसमें दस प्रश्न टोटल दिए गए हैं, बहुत ही मज़ा आएगा इन प्रश्नों को सॉल्व करने में। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की और इस प्रश्न की बेहतरीन तरीके से सोल्यूशन करते हैं। तो प्यारे साथी अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ए यानी कि जिसे हम प्रथम पद कहते हैं, ए बराबर पाँच पहले दे दिया गया है, डी का मान पहले ही दिया गया है, ए एन भी हमें पता है पचास, हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है एन और हमें क्या ज्ञात करना है एस एन, यानी कि पदों का योग भी ज्ञात करना है। अब ध्यान से समझिएगा मेरे प्यारे साथी, एन की वैल्यू ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, पदों का योग डायरेक्ट तो हम निकाल नहीं सकते जब तक एन की वैल्यू हमें नहीं पता होगी। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, पहले हम पुराना वाला फार्मूला लगाएंगे, जो फार्मूला था ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one D, यही तो फार्मूला होता है। ये फार्मूला हम अप्लाई करेंगे। ए एन की वैल्यू की बात करें तो ए एन आपका पचास दिया गया है, ए की वैल्यू की बात करोगे तो ए आपका पाँच दिया गया है, प्लस एन को ज्ञात करना है, माइनस इसे वैसे रहने दो, और डी के जगह डी का मान तीन दिया गया है। अब एकदम आसान तरीके से सॉल्व कीजिए, ये पचास प्लस का है, ये पाँच प्लस का है, ये इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, यानी पचास माइनस पाँच इक्वल टू हो जाएगा, ये तीन का अंदर गुणा तो थ्री एन माइनस थ्री हो जाएगा।
अब देखिए 50 में से पाँच जाएंगी तो बचेगा 45, जिसे हम 45 कहते हैं। ये माइनस का थ्री इधर आएगा तो प्लस का थ्री हो जाएगा इक्वल टू थ्री एन, यानी हम कह सकते हैं थ्री एन इक्वल टू हो जाएगा फोर्टी एट, अड़तालीस हो जाएगा तीन एन का मान। अगर हम एन की वैल्यू निकालें तो एन इक्वल टू हो जाएगा अड़तालीस बटे में तीन, तीन इकन्नम तीन और एक बची तीन छः अट्ठारह, सोलह तीन अड़तालीस होता है। यानी एन बराबर आपका आ गया सोलह, जो कि पदों का मान है या पदों की संख्या क्या आई है आपका सोलह आ गई है। अब इसके बाद हमें क्या ज्ञात करना था, हमें एस एन ज्ञात करना था, यानी पदों का योग ज्ञात करना था। यहाँ पर हम डायरेक्ट अप्लाई करेंगे फॉर्मूला, जो फॉर्मूला आपको पता होगा या हम अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मूला इक्वल टू हो जाएगा प्यारे साथी, अगर हम यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करें तो मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, आप चाहे लॉन्ग वाला फार्मूला अप्लाई करें चाहे शॉर्ट वाला, दोनों में सेम आंसर आने वाला है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ए एन की वैल्यू आपको दी गई है। अब जब ए एन की वैल्यू पहले से दी गई है तो हम यहाँ पर फार्मूला नंबर टू अपना लगा सकते हैं, जो फार्मूला था S N equal to A plus A N और इधर था एन बटे दो, एन बटे दो into A plus A N, यही तो फार्मूला था। अब आप कहेंगे ये फार्मूला कैसे आया, मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ अगर आपने कल की क्लास नहीं ली है तो। प्यारे साथी ये कोई भी चेंज नहीं है, जो फार्मूला होता है वो होता है एस एन बराबर एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर two A plus N minus one D, यही तो फार्मूला होता है। अब आपको क्या किया गया यहाँ पर कि अगर आपको ए एन की वैल्यू दी गई हो प्रश्न में तो क्या करना है कि एस एन बराबर एन बटे दो होता है। अब ये टू ए को हम ए प्लस ए लिख सकते हैं, जी हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, और plus N minus one D लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा इतने पोर्शन को सिर्फ देखिए, इतना पोर्शन किससे मैच हो रहा है, इससे मैच हो रहा है। इतना पोर्शन किससे मैच हो रहा है, इस वाले फार्मूले से मैच हो रहा है। और जो ए एन का मान है, ए एन बराबर होता है A plus N minus one D, A N बराबर होता है A plus N minus one D. तो इतने जगह पर हम ए एन रख देते हैं तब फार्मूला बन जाता है एस एन बराबर एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए प्लस ए एन बटे दो, सॉरी ए एन, और इतना ही आपका फार्मूला आ जाता है। तो जहाँ पर ए एन की वैल्यू दी जाए वहाँ पर आप डायरेक्ट ये फार्मूला रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये फार्मूला रखेंगे तो पदों की संख्या सोलह दी गई तो एस सोलह बराबर हो जाएगा सोलह बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए की जगह ए का मान रखिएगा तो ए का मान आपका पाँच आया है तो हम पाँच रख देंगे प्यारे साथी यहाँ पर, यहाँ पर पाँच प्लस ए एन की बात करें तो ए एन आपका आया है यहाँ पर पचास, तो ए एन की जगह हम पचास रख देंगे। अब ऐसे ही जल्दी लग जाएगा, वो वाला फार्मूला लगाते तो फिर डी का मान रखते सब आते हैं, लेकिन अंतिम अंतिम में पचास ही आता उसका मान। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो प्यारे साथी देखिए ये हो जाएगा एस सिक्सटीन यानी सोलह पदों का योग बराबर हो जाएगा, ये दो अट्ठे सोलह होता है, आठ हो जाएगा, और ये हो जाएगा पचपन, पचास पाँच पचपन होता है। इसे सॉल्व करिएगा तो एस सिक्सटीन आपका आएगा आठ पंचे चालीस के सौ चार हज़ार पर आठ पंचे चालीस चार चौवालीस, यानी आपका आया है प्यारे साथी चार सौ चालीस। एस एन बराबर आया है चार सौ चालीस, यानी हम कह सकते हैं सोलह पदों का योग क्या आया है, चार सौ चालीस आया है। तो हम लिखेंगे अतः, अतः पदों की संख्या, पदों की संख्या एन बराबर आया था सोलह, क्योंकि एन का मान भी पूछा गया था। और अगर हम बात करें और पदों का योग, पदों का योग एस एन बराबर आया था चार सौ चालीस, और यही आपका प्यारा सा आंसर है। तो देखिए कितने आसान तरीके से हमने ये वाला भी प्रश्न सॉल्व किया है। ऐसे ही हम स्टेप बाय स्टेप सारे प्रश्नों को सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो I hope आपको ये वाला प्रश्न भी अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न पर आप आएंगे प्यारे साथी, तो यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न दिया गया है कि आपका ए बराबर दिया गया है। ये सब बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, परीक्षा में पूछे जाते हैं, एकदम अच्छे से समझ लीजिए, इतना अच्छा आपको कोई बताने वाला नहीं है, एकदम बेहतरीन तरीके से। तो ए बराबर सात है। अगर हम ए तेरह की बात करें, यानी कि आपको तेरहवां पद यहाँ पर दिया गया है, कितना दिया गया है, पैंतीस दिया गया है। अगर हम बात करें तो आपको डी की वैल्यू नहीं पता है और एस तेरह भी ज्ञात करना है, तेरहवें तेरह पदों का योग भी ज्ञात करना है, यानी हम कह सकते हैं कि हमारी पदों की संख्या जो है वो तेरह है, यानी एन बराबर आपको तेरह है, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है एस तेरह और ए तेरह, यानी कुल पद क्या है तेरह है, इससे हमें पता चल रहा है। ये तेरह आपका लिखा हुआ है। तो अगर हम बात करें प्यारे साथी, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, तो एन की वैल्यू आपको तेरह दी गई है। अगर हम बात करें तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करेंगे, क्योंकि पहले तो हमें सार्वंतर डी का मान ज्ञात करना होगा। तो हम पहले क्या करेंगे प्यारे साथी, डी का मान ज्ञात करेंगे। अब हमें डी का मान ज्ञात करना है तो हम वो वाला फार्मूला लगाएंगे जो फार्मूला था A N equal to A plus N minus one D, यही तो फार्मूला था, यही फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अगर हम ए एस एन ए एन की बात करें तो ए एन यानी कि ए तेरह आपको पैंतीस दिया गया है। अगर हम बात करें ए की प्यारे साथी, तो ए आपका सात दिया गया है, प्लस का चिन्ह लगाएंगे, एन की जगह एन का मान तेरह माइनस वन और डी की जगह डी का मान कुछ नहीं दिया गया है, डी का मान याद करना है तो हमने डी ऐसे ही रहने दिया। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, ये पैंतीस था, ये सात इधर आएगा घट जाएगा, यानी पैंतीस माइनस सात हो जाएगा, इक्वल टू तेरह में से एक जाएंगे बारह, डी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिएगा प्यारे साथी, तो यहाँ पर अट्ठाईस आएगा, अगर हम सात आठ पंद्रह होता है तो यहाँ पर आएगा अट्ठाईस और इक्वल टू हो जाएगा बारह डी। अगर हम इसे सॉल्व करें प्यारे साथी तो डी बराबर हो जाएगा अट्ठाईस बटे बारह, यानी कि दो से काटा चौदह आया और दो से काटा छः, सात तीन, यानी कि अगर हम बात करें तो यहाँ पर डी का मान आपका सात बटे तीन आया है। डी का मान क्या आया है, सात बटे तीन आया है। अब डी की वैल्यू हमें पता चल गई। अब हमें पदों का योग ज्ञात करना है, जिसे हम एस तेरह कहते हैं या एस एन कहते हैं। एस एन का मान ज्ञात करना है तो हम लिखेंगे पदों का योग, पदों का योग बराबर एस एन बराबर होता है एन बटे दो ए प्लस ए एन। अगर हम बात करें तो यहाँ पर ए एन की वैल्यू पहले से दी गई है, आप देखेंगे तो ए तेरह का मान दिया गया है, तो हम ऐसे ही रहने देंगे। अगर नहीं दिया होता तो फुल फार्मूला लगाते, यही फार्मूला हमने लगा दिया यहाँ पर। तो एस तेरह, तेरह पदों का योग ज्ञात करना है, यानी एन की जगह तेरह का मान रखिए बटे दो। ए का मान अगर हम बात करें तो ए का मान आपको सात दिया गया है, प्लस ए एन आपको पैंतीस दिया गया है प्यारे साथी। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो एस तेरह इक्वल टू आ जाएगा तेरह बटे दो, पैंतीस सात क्या होता है, बयालीस होता है, दो से काटोगे इक्कीस बार में कट जाएगा, यानी जो तेरह पदों का योग है, यानी जिसे हम एस तेरह कहते हैं, वो आएगा तेरह गुणे इक्कीस। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, यानी एस थर्टीन आपका क्या आएगा, तेरह इक्यानवे तेरह के तीन हासिल आई एक, और तेरह दूना छब्बीस एक सत्ताईस, यानी दो सौ तिहत्तर आया आपके तेरह पदों का योग। जो तेरह पदों का योग था आपका वो आया है टू सेवन थ्री। तो हम लिख सकते हैं प्यारे साथी, अतः अतः सार्वंतर डी जो हमें प्राप्त हुआ है सात बटे तीन, क्योंकि दोनों पूछे गए थे तो हम ऐसे लिखेंगे सात बटे तीन। और अगर हम बात करें पदों का योग, योग एस एन बराबर दिया गया है आपको दो सौ तिहत्तर, और यही आपका प्यारा सा आंसर है। तो I hope आपको बेहतरीन तरीके से ये वाला प्रश्न भी समझ में आया होगा, आखिर हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो एकदम अच्छे तरीके से मिलन मिश्रा के साथ मैथ पढ़ते रहिए और कमेंट बॉक्स में भर देना मिलन सर अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है। और चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न आपके सामने ये रहा, इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है ध्यान से समझिएगा कि ए बारह आपको सैंतीस दिया गया है, इस ए ट्वेल्व को और यहाँ पर एस ट्वेल्व का मान भी याद करना है, तो इस ए ट्वेल्व को हम एल मान सकते हैं, यानी कि ए ट्वेल्व बराबर सैंतीस है और यही आपका अंतिम पद है, यानी इसे हम एल बराबर सैंतीस भी मान सकते हैं, क्योंकि ये आपका जो है ये अंतिम पद दिया गया है और अंतिम पद किसे कहते हैं, एल को कहते हैं प्यारे साथी। अब अगर हम बात करें तो डी, डी की वैल्यू हमें पता करनी है, तो डी बराबर हमारा क्या हो जाएगा, सार्वंतर हमारा तीन है। अब हमें ए ज्ञात करना है, ए का वैल्यू यानी कि प्रथम पद हमें ज्ञात करना है, नहीं पता है क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, और एस ट्वेल्व भी हमें नहीं पता है।
अब प्यारे साथी, हम कैसे ज्ञात करेंगे, आप ध्यान से समझिएगा। आपको पता होगा कि जो फार्मूला हम अभी तक अप्लाई करते आए थे वही फार्मूला यहाँ पर लगाएँगे। वो फार्मूला था, आप देखेंगे तो ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one D, यही तो फार्मूला होता है, यही फार्मूला हम अप्लाई करेंगे। ए एन की जगह ए एन क्या होता है आप जानते हैं, चूंकि ए एन बराबर होता है एल के, ए एन क्या होता है एल के बराबर होता है। आप फार्मूला देखेंगे कि जहाँ पर अंतिम पद होता है, मैंने आपको बताया था, ध्यान से समझिए, मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ कि जो पदों का योग होता है वो तो होता है एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर two A plus N minus one D. लेकिन हमने क्या किया कि जब प्रश्न में ए एन दिया रहा तो हमने क्या किया कि टू ए को ए प्लस ए लिखा, और ए प्लस ए लिखने पर हमें एक संख्या मतलब एक फार्मूला प्राप्त हुआ A plus N minus one D. और ये जो होता है ये एक फार्मूला है जो मैंने आपको बताया ए एन बराबर A plus N minus one D. अब इस जगह पर हम ए एन भी लिख सकते हैं, तो हमने इसे हटाकर ए एन लिख दिया। जिसने पहली क्लास नहीं ली है उसे आज मैं इसमें समझा देता हूँ। तो क्या हुआ कि एस एन बराबर हो गया एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए प्लस ए एन। लेकिन फिर कहा गया कि अगर प्रश्न में ए एन ना दिया जाए, ए एन की जगह पर अंतिम पद दिया जाए, तो अंतिम पद किसे हम कहते हैं, ए एन को ही कहते हैं। यानी ए एन क्या होता है, वो हमेशा अंतिम पद के बराबर होता है। जो आपका ए एन का वैल्यू होता है वो हमेशा अंतिम पद के बराबर होगा। तो ए एन और एल आपस में समान ही होते हैं, बस हमने अंतिम पद कहा गया तो एल लिख दिया, नहीं तो ए एन लिखते हैं, एनवा पद कहते हैं। तो यदि A N equal to L हो, यानी कि जब ए एन की जगह एल का मान दिया गया हो, तो यही फार्मूला जो ए प्लस ए एन था, यहाँ पर क्या हो जाएगा एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए प्लस एल, और इसे थर्ड फार्मूला हमने मान लिया, इसे सेकंड माना था वो फर्स्ट था। बेसिक फार्मूला ये था, इसी से ये बना फिर ये बना। तो प्यारे साथी वही फार्मूला क्या है कि यहाँ पर है कि क्योंकि क्या होता है कि ए एन बराबर होता है एल के, हमेशा ए एन जो होता है वो एल के बराबर होता है, तो ए एन की जगह हम एल का मान रख सकते हैं सैंतीस बराबर हो जाएगा ए प्लस एन की जगह एन का मान आप लिखेंगे बारह, क्योंकि एस ट्वेल्व दिया गया है, ए ट्वेल्व दिया गया है, तो एन बराबर आपको बारह दिया गया है। तो एन बराबर बारह है तो बारह हमने लिखा, माइनस का वन लगाया, डी की जगह डी का मान तीन रख दिया। इसे सॉल्व करिएगा तो सैंतीस बराबर हो जाएगा ए की जगह ए का मान ज्ञात करना है प्लस बारह में से एक जाएंगे ग्यारह बचेगा गुणे तीन, सॉल्व करिएगा तो सैंतीस बराबर होगा ए प्लस ग्यारह तिहाई तैंतीस। अब इसे सॉल्व करेंगे तो ये होगा ए बराबर होगा सैंतीस माइनस तैंतीस, यानी ए का वैल्यू आपका आ गया है चार, ए का मान आपको चार पता चल गया है। अब जब हमें ए का मान चार पता चल गया है प्यारे साथी, तो ध्यान से समझिएगा, अब हमें पदों का योग ज्ञात करना है, एस ट्वेल्व ज्ञात करना है, तो हम लिखेंगे पदों का योग।
पदों का योग एस एन बराबर हो जाएगा एन बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए प्लस एल। अब एल क्यों कहा गया? क्योंकि इस प्रश्न में क्या दिया गया है, अंतिम पद दिया गया है, तो हम इसे अंतिम पद कहेंगे। अंतिम पद, यहाँ पर इसका मान दिया गया है अंतिम पद का, एल बराबर क्या था, सैंतीस था, जिसे हम ए एन भी कह सकते हैं। तो हमें बारह पदों का योग ज्ञात करना है, तो बारह हमने लिखा एस ट्वेल्व बराबर बारह बटे दो ब्रैकेट के अंदर ए का मान चार है प्लस एल की जगह हम क्या करेंगे, एल का मान रख देंगे प्यारे साथी, और एल की जगह हम क्या करेंगे, एल का मान रख देंगे जो कि है हमारा क्या, जो कि है हमारा एल की जगह हम एल का मान रखेंगे प्यारे साथी, जो कि हमारा सैंतीस है, हमने सैंतीस लिखा, ब्रैकेट बंद किया। अब इसे सॉल्व करेंगे तो एस ट्वेल्व आपका आएगा बारह दो एक नम दो, दो छक्के बारह होता है, यानी छः इंटू ये हो जाएगा इकतालीस। इसे सॉल्व करेंगे आप प्यारे साथी तो क्या आएगा, यहाँ पर आएगा दो सौ छियालीस, यानी एस बारह आपका आएगा दो सौ छियालीस, टू फोर सिक्स, और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथी यहाँ पर आपने देखा कि आपको एस ट्वेल्व भी पता चल गया, ए फोर भी पता चल गया, और यही आपके प्रश्न में पूछा भी गया था। तो हम लिख सकते हैं नीचे, आपको ऐसे लिख देना है ज़रूर, अतः पदों का योग, पदों का योग बराबर दो सौ छियालीस और प्रथम पद जो था ए, ये क्या है, चार है, और यही आपका प्यारा सा आंसर है। तो प्यारे साथी ऐसे ही बेहतरीन तरीके से हमने ये वाला प्रश्न सॉल्व किया है। I hope आपको बेहतरीन तरीके से ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। और एक आदत डाल दीजिए, जो जो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर करा रहा हूँ उसे क्या करें कि जब वीडियो जैसे लाइव चल रही है तो साथ में आप क्या करेंगे, एक रफ कॉपी लेकर बैठेंगे, एक रफ कॉपी लेकर बैठिए और साथ में जो जो प्रश्न मैं सॉल्व करा रहा हूँ साथ में आप क्या करिए उसे नोट करते हुए चलिए। नोट करेंगे, प्रैक्टिस होगी। कोई प्रश्न नहीं आ रहा है सॉल्व करना तो जैसे मैं बता रहा हूँ, मैं पहला प्रश्न बताया तब तक रुके रहो, प्रश्न को तब तक लिख लो और रुके रहो। जब मैंने समझा दिया फिर उसे नोट कर लो, फिर ऐसे ही सीखते रहो। फिर क्या हुआ कि अगर एक ही टाइप के दो क्वेश्चन आ गए, पहला मैंने कराया वो वही टाइप का था, फिर दूसरा आपको लग रहा है उसे आप सॉल्व कर सकते हैं, वीडियो को रोक दो, फिर आप दूसरा प्रश्न सॉल्व करो, फिर मेरी वीडियो को ऑन करो, देखो क्या उसी तरह आपने लगाया है, अगर लगाया है तो सही है, अगर गलत है तो फिर से नोट कर लो। और इससे आप अच्छे विद्यार्थी बन सकते हैं और बहुत अच्छा अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो I hope आप अच्छे तरीके से समझे होंगे आखिर किस तरह तैयारी करनी है। ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारी वीडियो देखने आते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। एकदम हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।